हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel watch top 10 में, जहां आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई एक South Korean action horror series Hellbound का spoiler free review कि क्या आपको अपना कीमती टाइम इस सीरीज को देना भी चाहिए या फिर नहीं, क्या ये सीरीज स्क्विड गेम को सच में टक्कर देती है, क्या कुछ इसमें देखने लायक और क्या नहीं, इन सारी डिटेल्स पर आगे आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। अगर आप इस सीरीज को देखना चाहें तो हमारे telegram channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जहाँ से आप हमारे वीआईपी ग्रुप को ज्वाइन कर इस सीरीज को डायरेक्ट डाउनलोड करके देख सकते हैं। लेकिन उससे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। And without any further ado चलिए सीरीज के रिव्यू को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें इस सीरीज़ की स्टोरी की, तो अगर आपने सीरीज़ के दोनों ट्रेलर्स देख रखे हैं तो आपको इस सीरीज़ का बेसिक प्लॉट ऑलरेडी पता चल चुका है। ये सीरीज़ हमें साउथ कोरिया के सियोल शहर की स्टोरी दिखाती है, जहां अचानक से नरक से एक साया आकर लोगों को उनकी मौत की डेट एंड टाइम बताकर उनके मरने की भविष्यवाणी करता है। एंड एग्जैक्ट उसी डेट एंड टाइम पर नरक से तीन मॉन्स्टर्स आते हैं और उस आदमी या फिर औरत को बहुत ही बेरहमी से खुलेआम पब्लिक के सामने मारकर उसकी आत्मा को नरक पहुंचा देते हैं और वहां रह जाती है सिर्फ उसकी जली डेड बॉडी। नाउ इन सब मॉन्स्टर्स मर्डर्स के पीछे की मिस्ट्री सुलझाने के लिए असाइन किया जाता है एक पुलिस डिटेक्टिव यांग इक जुन को, और अब वो इन सारे mysterious and supernatural murders के पीछे की मिस्ट्री कैसे सुलझाता है, कौन इस सब में उसकी मदद करता है और कौन उसे अपने काम को करने से रोकता है, ये सारी डिटेल्स आपको खुद छह एपिसोड्स वाली हॉरर एक्शन थ्रिलर सीरीज को देखकर पता करनी होंगी, जिसका हर एक एपिसोड अराउंड 40 से 50 मिनट का है। और ये सीरीज कोरियन और इंग्लिश लैंग्वेज के साथ हिंदी लैंग्वेज में भी रिलीज हुई है एंड इसकी हिंदी डब भी काफ़ी अच्छी है। एटलीस्ट आपको इसके हिंदी डब से तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी बात रही कि क्या आप इसे अपनी फैमिली के साथ देख सकते हैं, तो हाँ, आप इसे बिल्कुल अपनी फैमिली के साथ देख सकते हैं, एक्सेप्ट इसके लास्ट एपिसोड के, जिसमें बिल्कुल एंड में 10 सेकंड के न्यूड सीन है और इसी एपिसोड में कहीं एक मोटी सी गाली भी हिंदी डबिंग में यूज़ की गई है। तो अगर आपको इन दो छोटे मोटे सीन से कोई दिक्कत नहीं है तो यस डेफिनेटली आप इसे अपनी फैमिली के साथ वॉच कर सकते हैं। नाउ इस सीरीज़ की अच्छाई या बुराई करने से पहले आपको इस सीरीज़ के डायरेक्टर की भी थोड़ी बहुत इन्फो पता होनी चाहिए, क्योंकि कोरियन मूवीज़ ज़्यादातर अपने डायरेक्टर की वजह से ही इतनी ज़्यादा पॉपुलर हो पाती हैं। तो दोस्तों hellbound series को डायरेक्ट किया है डायरेक्टर सैंग हो यॉन ने एंड ये वही डायरेक्टर हैं जिन्होंने इससे पहले ट्रेन टू बुसान जैसी ज़ॉम्बी मूवी और उसके सीक्वल पेनिनसुला को भी डायरेक्ट किया है। तो बस अब आप समझ सकते हैं कि इस सीरीज़ के डायरेक्टर तो बिल्कुल टॉप नॉच हैं, बट उनकी पिछली मूवी की तरह क्या उनकी ये सीरीज़ भी एक मास्टरपीस है, इन्हीं सब डिटेल्स को हम आगे की वीडियो में कवर करेंगे। इस सीरीज़ में भी आपको जितने भी कैरेक्टर्स या फिर एक्टर्स देखने मिलते हैं उनमें से 95% ऐसी कास्ट है जिन्हें शायद से आपने इस सीरीज से पहले कभी नहीं देखा होगा, लेकिन स्टिल उन सभी ने सीरीज में काफी कमाल की परफॉर्मेंस दी है। अगर बात करूं इस सीरीज के अच्छे पॉइंट्स की, तो सबसे पहले अगर कुछ इस सीरीज को देखने वर्दी बनाता है तो वो है इसका सबसे अलग, सबसे unique, extraordinary concept. I mean शायद से फिल्मी इतिहास में ये पहली बार हुआ होगा कि ह्यूमन नेचर को और उस पर सोसाइटी के प्रभाव को इतने कमाल और सुपर नेचुरल वे में प्रेजेंट किया गया हो। ये सीरीज हमें पोर्ट्रे करती है कि अगर इंसान गॉड को कुछ ज़्यादा ही नाराज कर दे तो गॉड उसे सजा देने के लिए उसके मरने का वेट बिल्कुल नहीं करेगा, बल्कि दुनिया में ही उसके घर में घुसकर वो भी सभी लोगों के सामने उसे नरक जैसी सजा देने की वो पावर होल्ड करता है। मतलब कि वो ऊपर से ही तुम्हारी दुनिया नरक जैसी बना सकता है।
नाउ जब लोगों में अफरा तफरी मची हो, लोगों के दिलों में डर हो, उन्हें कुछ समझ ना आए कि आखिर क्या हो रहा है, तो उन्हें अपनी बातों में फंसाना, उनके माइंड को मैनिपुलेट करना बहुत आसान हो जाता है। एंड सेम ऐसा ही आपको इस सीरीज में भी देखने मिलता है, जहां न्यू ट्रूथ नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन सियाउल के सभी लोगों के सामने पहले तो खुद को गॉड के मैसेंजर्स के तौर पर प्रेजेंट करती है, फिर उनके माइंड्स को अपनी मर्जी के मुताबिक मैनिपुलेट करके उस शहर में राज करने लगती है। वो अपने नए नए कानून बनाती है, वो अपनी एक डिक्शनरी बनाती है एंड वहां के सभी लोगों को उनके नियम और कानूनों के अकॉर्डिंग ही चलना पड़ता है। And the strange thing is कि लोगों को पता भी नहीं चलता कि वो किसी की गुलामी कर रहे हैं। एंड आप ऐसा ही कुछ हमारी दुनिया में भी बहुत से देशों में होता देखते ही होंगे। बाकी ये तो सिर्फ इस सीरीज का एक रिलीजियस का हो या फिर एक स्पिरिचुअल और साइकोलॉजिकल मीनिंग है, बाकी इस सीरीज को देखकर बहुत सारे मीनिंग्स निकल सकते हैं। ये टोटली आपके सीरीज को देखने के पर्सपेक्टिव पर डिपेंड करता है, लेकिन इतना पक्का है कि ये सीरीज अपने मैसेज को पोर्ट्रे करने में 100% सक्सेसफुल हुई है एंड इसी से आप डायरेक्टर की काबिलियत का अंदाजा भी लगा सकते हैं। बाकी सीरीज का बैकग्राउंड स्कोर काफी कमाल का है, जहां जहां कुछ भी सरप्राइज या फिर थ्रिलिंग सीन आते हैं, ये बैकग्राउंड स्कोर उन सीन्स की इंटेंसिटी को और भी बढ़ा देता है। बाकी पूरी सीरीज ट्विस्ट एंड टर्न से, सरप्राइजेस से, थ्रिल से और मिस्ट्री से भरी हुई है, जो अपनी एंड तक आपको खुद में एंगेज करके रखती है। इस सीरीज को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जिसे देखकर आप भी काफी ज्यादा सरप्राइज हो जाएंगे और साथ ही थोड़े बहुत निराश भी। बाकी मूवी के इमोशनल सीन्स की बात करूं तो yes they are effective. Human emotion को मूवी में बहुत ही अच्छी तरह से पोर्ट्रे किया गया है, जिनसे आप सीरीज के दौरान कनेक्ट भी कर पाते हैं। अंधभक्ति में लोगों का मर्डर करना, फिर उसे गॉड का काम बताना, ये सब कॉन्सेप्ट दुनिया से कुछ अलग नहीं है। ऐसा हम आमतौर पर अपनी दुनिया में भी देखते ही हैं। तो ये सीरीज रियलिटी से कुछ ज़्यादा दूर नहीं है, इसलिए मैं रेकमेंड करूंगा कि आप सभी लोगों को इस वंस इन अ लाइफ टाइम इस सीरीज को देखना ही चाहिए। बाकी सीरीज में काफ़ी सारे ब्रूटल सीन्स हैं जो शायद छोटी उम्र के बच्चों के लिए देखना ठीक नहीं होगा, जैसे कि उन मॉन्स्टर्स द्वारा लोगों का मारना, तो उन सीन्स में इस सीरीज का एक स्लैश एंड टर्न भी आ जाता है। और कुछ और एक ऐसे सीन भी हैं जिनमें लोगों को बड़ी बेरहमी से मर्डर किया गया है। तो सीरीज को देखते वक्त इन बातों का ध्यान जरूर रखें। नाउ अगर बात करें सीरीज के नेगेटिव पॉइंट्स की, तो सीरीज में ऐसे बहुत सारी फॉल्ट्स हैं जिसने पर्सनली मुझे काफ़ी ज़्यादा निराश किया है। फर्स्ट ऑफ ऑल सीरीज की स्टोरी। नाउ भले ये सीरीज एक अच्छा मैसेज देती हो, बट अल्टीमेटली अगर आप एक लॉजिकल और थोड़ी एक्सप्लेनिंग स्टोरी नहीं देंगे तो सीरीज को देखने का मज़ा बहुत कम हो जाता है। लाइक सपोज करो कि आपने पूरी सीरीज देख ली, बट स्टिल एंड में आप सोचें कि आखिर स्टोरी में हुआ क्या, ये मॉन्स्टर्स कौन है, क्यों है, अगर इन सबके रिलेटेड कुछ थोड़े बहुत हिंट्स मिल जाते तो डेफिनेटली सीरीज की स्टोरी थोड़ी यादगार बन जाती। लोगों को नेक्स्ट सीजन का बेसब्री से वेट होता, but now I don't think कि लोगों को कुछ ऐसा कनेक्शन हुआ हो इस सीरीज से। माना कि इसका भी आगे के बहुत सीजन्स आएंगे, बट अगेन इस सीजन को यादगार बनाने के लिए भी तो कुछ एलिमेंट छोड़ने चाहिए थे, जिसमें ये सीरीज बहुत बुरी तरह फेल हो जाती है। सेकेंडली, सीरीज में कैरेक्टर्स को वेस्ट किया गया है। आई मीन सीरीज का लीड एक्टर अचानक गायब हो जाता है, जिसके बाद से आपका स्टोरी के साथ वो कनेक्शन नहीं रह पाता। सेकंड हाफ में नए कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस किया जाता है, बट स्टिल आप लीड एक्टर को स्टोरी से यूं ही गायब नहीं कर सकते। मूवी का फर्स्ट हाफ इतना ज्यादा अमेजिंग है कि शुरू के पांच मिनट में ही आपको खुद में खींच लेता है। वहीं सेकंड हाफ शुरू होते ही सीरीज काफी ज्यादा खिंची हुई लगने लगती है। मेरे हिसाब से सीरीज को पांच एपिसोड में भी निपटाया जा सकता था, या फिर एपिसोड की लेंथ अगर तीस से चालीस मिनट हो जाती तो शायद सीरीज देखने में थोड़ा ज्यादा एक्साइटमेंट होता। सीरीज की डायरेक्शन, कैमरा एंगल बहुत अच्छे से कैप्चर किए गए हैं, मूवी में कमाल का एक्शन भी डाला गया है, बट स्टिल वीएफएक्स।
और भी बेहतर हो सकते थे, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप एक सुपर नेचुरल सीरीज जनता को दिखा रहे हो तो लोगों को उन सुपर नेचुरल एंटिटीज की इमेज भी सही से दिखनी चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ एक पॉइंट्स थे जिनको लेकर मुझे इस सीरीज से कुछ एक शिकायतें थी। बाकी उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट सीजन हमें इससे तो कुछ ज़्यादा ही रिवील करेगा, क्योंकि इस सीजन को भी एक कमाल के क्लिफ हैंगर के साथ खत्म किया गया है। बाकी सीरीज को आईएमडीबी पर करंटली 6.8 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है। और बात रही कि क्या ये स्क्विड गेम को टक्कर देती है, वेल तो ये दोनों ही सीरीज टोटली डिफरेंट जॉनरा को बिलोंग करती हैं। बाकी फिर भी मुझे इन दोनों में से अगर एक को चुनना हो तो मैं हेलबाउंड को ही चुनूंगा, क्योंकि स्क्विड गेम भले ही इंसान के लालच को पोर्ट्रे करती हो, बट ये सीरीज हमें एक ऐसा मैसेज देती है जिसकी आज के टाइम में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो आप डेफिनेटली इसे एक वॉच तो दे ही सकते हैं। एंड I hope कि इससे आपको इस सीरीज को लेकर सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको हमारी ये series review और इससे रिलेटेड हमारी थ्योरीज पसंद आई हो। बाकी वीडियो में देखकर कुछ भी अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, या फिर आप मेरी किसी भी थ्योरी से एग्री करते हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आपको जो जो भी वीडियो में पसंद आया हो हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और अगर आप किसी और मूवी या सीरीज का रिव्यू देखना चाहते हैं तो वो भी आप नीचे कॉमेंट बॉक्स में मैंशन कर सकते हैं। अगर चैनल पर नए आए हो या अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और साइड में दिए गए बेल आइकन को दबाकर हमारे चैनल की सभी नोटिफिकेशंस भी ऑन कर लें। बाकी मिलते हैं जल्दी एक और न्यू वीडियो में कुछ और एक्साइटिंग न्यूज़, थ्योरीज, रिव्यूज और मूवीज के साथ। Till then take care, over and out.